आज हम मादा जननकंत को देखेंगे इसमें हम देखेंगे कि मादा जननकंत जिसके अंतरगर एक जोड़ी अंडासय आते हैं और अंडवाहिनी गर्वासय और मुख्य रूप से जो मादा जननकंत है उसका काम है अंडानों का निर्मान करना गर्व धारं के लिए गर्वासय को तयार करना और विभिन हार्मोन का स्राव करना तो यहां हम देखें कि मादर जननत्र के अंगर कौन-कौन से भागाते हैं हम मनुष्य का मादर जननत्र याने प्रीमेर का मादर जननत्र देख रहा हैं इसमें एक जोड़ी अंडास है या एक जोड़ी ओब्री आती है एक जोड देख रहे होंगे यह ओब्री या अंडासाय है यह यूट्रस या गर्भासाय है और यह नीचे का अन्यभाग वजाइना और वल्वाद तो हम देखें कि अंडासाय के अंदर अंडानुओं का निर्मान कैसे होता है सबसे पहली चीज़ तो यह कि जब कोई इस्त्री अपने मा के गर्भ में होती है उसी समय उसमें अंडानुओं जनन पोसिकाओं का निर्मान या फॉलिकल सेल का निर्मान हो चुका होता है उसके अंदर प्रात्मिक अंडानों को सिकाओं लगभग दो लाग पचास जाद से लेकर चार लाग तक निर्मित हो जाती है और जब वह जन में लेती है उसके बाद तेरा वर्ष की उम्र से उसमें मेंट्वेशन साइकल सुरू होते हैं और उसी समय अंडानू परिपक्त ह साहते हैं और साथ हिसाथ यह दो तरब दोनों अंडासे हैं लेकिन अगर एक माह में में अटासे में अंडानू का निर्मान होगा अब अगर हम अंडानु निर्मान की प्रोसेस देखें, तो यह मैंने T.S.A.F. O backdropI में हम अंडानु निर्मान की विविन अवस्थाओं को देखेंगत। सबसे पहरी चीज तो अंडासा के बाहर ये एक आपको जो लेयर दिखाई दे रही है ये जर्मिनल एपिथीलियल लेयर या ये जनन इस्तर है इसके बाद अंडा का जो पूरा भाग है उसमें कार्टेक्स और मैडुला दो भाग है लेकिन उनके बीट कोई विभाजन रेखा द्रत नहीं है और जनन उपकला की कोशिकाएं ये और जो एनडानुट फॉलिकल पॉलिक्त कोशिकाएं जो की भूरिया अवस्था से कितनी खूर्णी जोनी अवस्था से दो याध कि नकर चार अनटानुट कोशिकाय या फ५ॉलिक मध प्राज्भी सिकाई जो होती हैं वह को सिकाएं होती तो इतनी हैं लेकिन जम्न के बाद पूरे दीवनकाल में लगभर 400 अंडानु को सिकाएं ही सक्री होती हैं बाकी वयस्त अवस्था आने पर वह विलुप्त हो जाती हैं तो यह विविन अवस्थाओं को प्रदर्शिख करती हैं जो अंडानु प्राथमिक को सिकाएं हैं वो और जमन को सिकाएं मिलकर सबसे पहले आदी पुटक को सिका का निर्वाण करती हैं सबसे पहले बनती है आदी पुटक को सिकाएं या प्राइमरी फॉलिकल सेल उसके बाद बनती हैं वेसी कुलर पुटक को सिकाएं और फिर अंत में बनती हैं ग्रेफियन फॉलिकल या डिम्ब फुटक कोसिखाएं तो कैसे कम सा यह कोसिखाएं बन रही हैं यहां हम इस चित्र में देखें यह कुछ जर्मिनल फॉसिखाएं पर कुछ जो ओबं सेल हैं जो कि पहले से पढ़ी हुई हैं वो दोरों मिलकर आदी पुटक कोसिखाएं बनात होता है और फिर यह एक गुहा का निर्मान होने लगता है इस गुहा को एंट्रम कहते हैं और जब यह गुहा बन जाती है तो यह ग्रेफियन फॉलिकल में परिवर्तित हो जाती है तो हम इनको डिटेल में देख लेते हैं और इसी के बाद फिर अंडान विमुक्त होता है ज सब से पहले प्रिमोर्डिर्व फॉलिकल शैर कैसे बनती है तो जो जो वोड़नी अवस्थ्खा से पूटी का कोशिकाय पढ़ी हुई है यह पुटी का कोशिकाय जो की जर्मिनल लेयर में है और एक जाएग उसको घेरे हुए पूठी का कोशिकाई दिखाई दे रही है तो ये दोनों मिलकर आदी पुटक का निर्मान करते हैं अब इसी आदी पुटक से प्राइमरी फॉलिकल या प्राजमिक पुटक का निर्मान होता है तो आदी पुटक ही विक्सित होती है और प्राजमिक पुटक का निर्मान करती है याने यह अंडे के निर्मान की दूसरी अवस्था है इसके बाद वेसिकलर पुटक सेल बनेंगी ये प्राथमिक पुटिकाओं और ज़्याज़ विक्सित हो जाएंगी और अंडानू का निर्मान यहाँ पर चलू होगा और ये अंडानू निर्मान की तीसरी अवस्था है तो ये आप अगला है ग्रेफियन फॉलिकल तो ग्रेफियन फॉलिकल पास में यह अंडानू निर्माण की अंतिम अवस्था है यहां पर पुटक विकास की इस अवस्था में अंडानू पूरी तरह से विक्सित हो जाता है अंडानू कैसा हो गया पूरी तरह से विक्सित हो गया पुटिक आप पुड़ा बन जाता है तो अंडानु यहां से निकलके बाहर आजाता है अब इनको करपस हीमोरेजिकम कहा जाता है ये रप्चर याने टूटी हुई पुटिका कोशिकाएं हैं जिनमें से अंडाणू निकल चुका है और इसे कार्पस हीमो रेजिकम कहा जाता है और इनके अंदर और पुटिका कोशिकाएं और ब्लड सेल आधी भर जाते हैं और अब ये कार्पस ब्यूटियम बना देखा का की जब अंडारू बाहर निकल गया तो ये अंडोच सर्ग है और बचे उए पुटियम और और विखान देने की प्यूंज ग्रंती का जो फॉलिकल stimulating hormone है और luteinizing hormone है दो महत्वोण hormone है प्यूज ग्रंटी के follicle stimulating hormone और luteinizing hormone वो दोनों hormone यहां से लेगर यहां तक्तिक रिया यानि अंडानू निर्मान तक्तिक रिया वो प्रेरिट करते हैं लेकिन इसके बाद यह जो carfus luteum है अगर निशेचन होता है तो carfus luteum सात्वे महने तक रहता है और यह endodem और progestron जैसे hormone का स्राव करता है और गर्व का नियंत्रन करता है फिर हम यहां पर देखें हम पढ़ रहे हैं मादा जननतंत्र तो हमने मादा जननतंत्र का यह जित्तर देखा है सारे आरगन आपको उसमें दिखाई दे रहा है कौन-कौन से आरगन दिखाई दे रहा है एक जोड़ी अंडा से दिखाई दे रहा है एक जोड़ी अंड बाहिंगी दिखाई दे रहा है यूट्रस या गर्वासय दिखाई दे रहा है और इसके अलावा बैजाईना और वल्वा तो ये इतने भाग हम इसमें देख रहे हैं अब हम देखें कि अंडासय कितने बड़े आकार के होते हैं तो अंडासय 4 cm लंबे 2.5 cm चौड़े होते हैं और जो गर्वासय ये वाला पाट जो आप देख रहे हैं गर्वासय का ये गर्वासय का जो भाग है इसकी दिवाल में दो लेयर होती हैं कौन सी दो लेयर हैं दिखिए गर्वासय की दिवाल में मायोमेट्रियम और एंडोमेट्रियम नाम की दो दिवाले होती हैं और अगर अंडानू का निसेचन होता है अंडानु का निसेचन कहां होगा हम यहां देखें यह अंडानु इस अंडासाई से जब बाहर निकलता है तो यह फैलोपियन ट्यूब के अंदर चला जाता है अंडासाई से निकलने वाला अंडानु कहां चला जाता है फैलोपियन ट्यूब के अंदर और यहां पर ही इस्पर्म और अंडानू का मिलन होकर पडलाई देशन या निसेचन की क्रिया अंड वाहिनी में होती है अच्छे से ध्यान रखेंगे निसेचन की क्रिया कहां पर होती है अंड वाहिनी या फैलोपियन चूप में होती है और निसेचन के बाद जब 32 कोसिका की अवस्था वाल और ब्लास्टूला बन जाता है तो जाकर घरभासर की जो एंडॉमेट्रियां नाम की भी दिवाल है वहां धस जाता है और बच्चे का पूरा विकास गरभासर के अंदर होता है तो इस तरह से हमने मादा जनंतंत, अंडासय की अनुप्रस्तकार और किस तरह से जाकर के ब्लाश्टुला अवस्था में जो घुरून है या एंब्रियू है वो जाकर के धस्रा यहां तक देखां, मुझे विश्वास से आपको समझने आया होगां, ठेंक्यू